हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है SUGARYTREATS BY REEMA। आज आपके लिए जो recipe मैं लेके आई हूँ वो बहुत ही स्पेशल recipe है, क्योंकि ये बनाओगे तो सारे गेस्ट घर वाले कहेंगे वाह वाह क्या बनाया है। तो हाँ, आज की recipe है वेजिटेरियन quiche की recipe. ये recipe आप पार्टी हो घर पे या फिर बर्थडे पार्टी हो या कोई गेस्ट आ रहे हो उनको सर्व कीजिए, उन्हें बहुत अच्छी लगेगी। वैसे आप इस recipe को चिकन के साथ भी बना सकते हो, अंडे के साथ, सॉसेजेस के साथ, आपको जो अच्छा लगता है उसके साथ आप बना सकते हो। बट यहाँ पे मैंने वेजिटेबल्स का इस्तेमाल कर वेजिटेरियन recipe बनाई है। तो देखिए कितनी अच्छी चीज़ी से दिख रही है ये recipe. तो इस recipe का नाम है वेजिटेरियन quiche. तो हम फटाफट से देखते हैं कि मैंने ये recipe कैसे बनाई है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे ना, एक बोल ले लेंगे जिसमें हमें इसका आटा लगाना है। जो हमारा आउटर कवर होता है ना टाट का, उसका आटा लगाना है। तो अगर आप ग्रामेज के हिसाब से देखोगे तो मैंने 180 लिया है और कप्स के हिसाब से देखोगे 1 कप प्लस 1/4 कप लिया है। यहाँ पे मैंने हाफ कप बटर लिया है। अब आप इसे वज़न करके देखोगे अगर, तो वज़न से आप इसे 100 ग्राम्स देखोगे, देख लीजिए। मैंने इसके लिए वेइंग स्केल रखी है ताकि हम, अ, आपको वज़न के हिसाब से भी दे पाएँगे और कप्स के हिसाब से भी, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास ये वेइंग स्केल नहीं अवेलेबल होती है। अब इसमें नमक डाल देना है टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे क्योंकि हम ये सेवरी बना रहे हैं तो सेवरी टाट के डो हम लगा रहे हैं। आप इसमें अलग-अलग फ्लेवर्स भी बना सकते हो। तो सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से डाल के ना मिक्स कर देना है। ये इटालियन हर्ब से जो पिज़्ज़ा सीजनिंग होती है ना, आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हो। अच्छी तरीके से पहले बटर को मैदे में रब कर लेना है हाथों से। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब उसके बाद हम क्या करेंगे ना, उसके बाद हमें 3 से 4 चम्मच पानी लेना है, उससे ज़्यादा पानी नहीं लेना है। 3 से 4 चम्मच पानी लेके इसे अच्छी तरीके से डो में नीट करके इसे रेस्ट के लिए रख देना है। तो ये देखिए, अब इसे हम रेस्ट करने रख देंगे करीबन 5 मिनट के लिए। तो यहाँ देखिए मैंने 3 से 4 चम्मच ही पानी का इस्तेमाल किया है। यहाँ पे हमने कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं, जैसे ब्रोकली हो गया, red, red bell pepper, green capsicum, carrot, zucchini, corn, mushroom and onions.
सबसे पहले अनियन को हम थोड़ा सा सौते कर लेंगे, अनियन का कच्चापन हम निकाल देंगे। उसके बाद में हम इसमें डालेंगे कैरेट और जुकनी। कैरेट अच्छे से पक जाए, उसके बाद हम सारे वेजिटेबल्स डाल देंगे। वैसे जुकनी और बाकी के जो वेजिटेबल्स मैंने लिए हैं वो बहुत जल्दी पक जाते हैं। तो कैरेट अच्छे से पक गया है। अब इसमें मैंने डाल दी है सारे वेजिटेबल्स, नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा सीजनिंग डाल दिया है मैंने और चिली फ्लेक्स डाल दिया है। आप चाहो तो इसमें चॉप गार्लिक का इस्तेमाल भी कर सकते हो। आप चाहो तो वेजिटेबल्स को चिकन के साथ रिप्लेस कर सकते हो। अब जब सारे वेजिटेबल्स अच्छी तरीके से सौते हो जाएंगे, पूरा पकाना नहीं है हमें, थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक ही पकाना है। अब इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ कप क्रीम। अगर आपके वेजिटेबल्स थोड़े ज़्यादा हो तो आधा कप आप क्रीम ले सकते हो। क्रीम डालने के बाद में आपको इसमें डालना है कॉर्न स्टार्च। अब कॉर्न स्टार्च जो होता है ना, जो कॉर्नफ्लावर होता है, वो आपको डालना है। उसमें थोड़ा सा पानी डाइल्यूट करके वो डाल देंगे और इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे साइड में। अब जो हमने डो लगाया था ना, उसे अच्छी तरीके से रोल आउट कर देंगे। और ये देखिए कुछ इस तरीके के टार्ट शेल्स है ना, मार्केट में बहुत इजीली मिल जाते हैं। तो बस इसमें इस डो को अच्छी तरीके से लगाकर एक अच्छी सी कटोरी रेडी करनी है हमें। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब साइड का जो भी होता है ना, उसे आप देखिए थोड़े थोड़े हिस्सों में मैंने जैसे थो, थोड़ा सा हिस्सा रह गया था तो मैंने थोड़ा सा डो लगाकर वहाँ पे इसे फिल कर दिया है। और नाइफ़ से जितना एक्सेस होता है उसे आप निकाल दीजिए। आप कुछ इस तरीके से भी कर सकते हो डायरेक्टली डो डाल के, बट वो बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो यहाँ पे सारे टार्ट शेल जब रेडी हो जाएंगे, आपको इसमें एक बेकिंग पेपर लगाना है और ये राइस डाल देना है। इस प्रोसेस को ब्लाइंड बेकिंग कहा जाता है। अब इसे हम बेक करेंगे 175 डिग्री पे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट बाद इस पेपर को और राइस को हम निकाल देंगे और फिर से इसे बेक करेंगे 10 मिनट के लिए। टार्ट शेल्स को हम बेकिंग से निकालने के बाद में ठंडा कर देंगे कम्प्लीटली। आप देख सकते हो कितनी इजीली ये निकल जाते हैं। ये देखिए, ये अब बहुत गर्म है, तो ये देखिए बहुत इजीली ये निकल जाएंगे और ये अच्छी तरीके से बेक भी हो चुके हैं। अब ये ठंडे हो चुके हैं तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ा चीज़। देखिए चीज़ जो होता है ना कीश में बहुत ज़्यादा होता है, बट मुझे यहाँ पे ज़्यादा चीज़ ही नहीं चाहिए था, इसलिए मैंने बहुत कम चीज़ डाला है। आप पूरा एक लेयर दे सकते हो चीज़ का, या फिर जो स्टफिंग हमने बनाई है उसके अंदर डायरेक्टली चीज़ डाल के फिर ऊपर से चीज़ डाल सकते हो। अब जो वेजी वाली स्टफिंग हमने बनाई है वो हम इसमें डाल देंगे। अब इसके ऊपर फिर से हम थोड़ा सा चीज़ डाल देंगे। मैं यहाँ पे बहुत ही कम चीज़ का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहो तो थोड़ा चीज़ ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हो।
अब चीज़ डालने के बाद हम इसे फिर से बेक करेंगे पाँच से सात मिनट के लिए और हमारा वेजिटेरियन कीश बन के रेडी हो जाएगा। ये परफेक्ट recipe है किसी भी पार्टी के लिए। आप ये recipe अपने घर पे ट्राई कीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली को खिलाइए और हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको कैसी लगी ये recipe. मैंने अपने घर पे ये recipe बनाई, मेरे घर पे सबको बहुत पसंद आई है। I am sure आपको भी बहुत पसंद आएगी। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि आने वाले recipes के अपडेट आपको मिलते रहेंगे। और प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से ही हमें मोटिवेशन मिलती है नए नए recipes अपलोड करने के लिए। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट recipe पे। तब तक के लिए सी यू, बाय बाय।